हेलो फ्रेंड्स, मैं राजीव कुमार आज अपने यूट्यूब चैनल oto maths के माध्यम से आपके समक्ष मैथ में एक नया टॉपिक लेकर उपस्थित हुआ हूँ और ये नया टॉपिक है विभाज्यता के नियम, रूल्स ऑफ डिविजिबिलिटी। आज हम ये जानेंगे कि कौन सी संख्या किस संख्या से विभाजित हो जाएगी। तो सबसे पहले इसमें विभाजन एल्गोरिदम, डिवीज़न एल्गोरिदम समझते हैं क्या होता है। भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल प्लस शेषफल, ये विभाजन एल्गोरिदम का फार्मूला है। इंग्लिश में dividend is equal to divisor into quotient plus remainder, या P X is equal to G X into Q X plus R X. भाग देने के बाद अपनी विभाजन प्रक्रिया की सत्यता हम इस फार्मूले से जान सकते हैं। हम ये जान सकते हैं कि जो भाग हमने दिया है वो सही है या नहीं है। इसके लिए भाजक को भागफल से गुणा कीजिए और उसमें शेषफल को जोड़ दीजिए। अगर ये भाज्य के बराबर आ जाए तो आप समझ लीजिए कि आपकी विभाजन प्रक्रिया पूर्णतः सही है। तो अब आगे हम अलग-अलग संख्याओं की अलग-अलग संख्याओं से विभाज्यता परीक्षण के विषय में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इस क्रम में है दो से विभाज्यता। यदि किसी संख्या का अंतिम अंक जीरो या सम संख्या अर्थात जीरो, टू, फोर, सिक्स, एट हो तो वह संख्या दो से विभाज्य होगी। अथवा यदि किसी संख्या का अंतिम अंक दो से विभाज्य हो तो वह संख्या दो से विभाज्य होगी। जैसे zero, eight, ten, eighteen, three one eight six, four thousand या फिर five six seven eight eight. तो दो से विभाज्यता की पहचान हम इस तरह कर सकते हैं कि अगर किसी संख्या में आखिरी का अंक दो से विभाजित हो, आखिरी में अगर आप देखें किसी संख्या में जीरो हो, दो हो, चार हो, छः हो या आठ हो, तो आप समझ लें कि वह दो से विभाज्य हो जाएगी। देखिए जीरो हर एक संख्या से विभाजित हुआ माना जाता है, तो अगर आखिरी में जीरो है तो भी संख्या दो से विभाजित हो जाती है। तीन से विभाज्यता, यदि किसी संख्या में उसके अंकों का योग तीन से विभाज्य हो तो वह संख्या भी तीन से विभाज्य होगी। तीन से विभाज्यता के लिए मित्रों क्या करते हैं, संख्या के अंकों को जोड़ लेते हैं। जैसे सिक्स सेवन एट में हमने अंकों को जोड़ लिया तो six plus seven plus eight यानी इक्कीस हुआ। अब इक्कीस हमारा तीन से विभाज्य है, क्योंकि तीन सत्ते इक्कीस होता है, तो इक्कीस तीन से विभाज्य है, यानी कि छः सात आठ छः सौ अठहत्तर भी जो है तीन से विभाज्य हो जाएगी। इसी तरह एक दूसरी संख्या चौंतीस सौ पाँच लें तो इसके अंकों को जोड़ें, three plus four plus zero plus five बराबर ट्वेल्व। अब ट्वेल्व भी तीन से विभाज्य है तो ये संख्या हमारी सिक्स सेवन एट भी तीन से विभाज्य हो जाएगी। तो तीन से विभाज्यता का नियम यही है कि उसके अंकों का योग तीन से डिविजिबल होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, चार से विभाज्यता। चार से विभाज्यता क्या होती है? यदि किसी संख्या के अंतिम दो अंकों से बनी संख्या चार से विभाज्य हो तो वह संख्या चार से विभाज्य होगी। जैसे five seven six four, nine nine four four, nine nine zero zero आदि। तो मित्रों, फोर से विभाज्यता का परीक्षण कैसे करेंगे? हम ये देखेंगे कि किसी भी संख्या के आखिरी में जो दो अंक हैं उनसे बनी संख्या क्या चार से डिविजिबल है। जैसे सत्तावन चौंसठ में आखिरी के दो अंक हमारे छः और चार हैं, यानी चौंसठ बनाते हैं, तो क्या चौंसठ चार से विभाज्य है? अगर ये चौंसठ यानी सिक्सटी फोर ये फोर से डिविजिबल है तो ये हमारी पूरी संख्या सत्तावन चौंसठ भी चार से डिविजिबल होगी। तो चौंसठ यानी सोलह चौके चौंसठ होता है, चार सोलह हम चौंसठ यानी कि सोलह बार में चला जाएगा, इसलिए सत्तावन चौंसठ क्या है, चार से विभाज्य है। इसी तरह ये दोनों संख्याएं भी चार से विभाज्य हैं। पाँच से विभाज्यता क्या है? जिस संख्या का अंतिम अंक पाँच से विभाज्य हो वह संख्या पाँच से विभाज्य होगी। यानी कोई संख्या आप देखें, अगर उसका अंतिम अंक पाँच से विभाज्य है तो वह पूरी संख्या पाँच से विभाज्य हो जाती है। अंतिम अंक जैसे मान लो जीरो हमने लिखा यहाँ, तो जीरो तो हर एक नंबर से डिविजिबल माना जाता है, जीरो हर एक संख्या से विभाजित हो जाता है, तो ये पाँच से भी विभाजित हो जाएगा। अब ये दस, ये दूसरा उदाहरण है, इसमें आखिरी में देखिए जीरो है, तो इसका आखिरी का अंक जीरो ये पाँच से विभाज्य हो रहा है, तो इसका मतलब ये पूरी संख्या यानी दस पाँच से विभाज्य हो जाएगी। इसी तरह ये ग्यारह सौ पाँच है, इसका आखिरी अंक पाँच से डिविजिबल है, तो ग्यारह सौ पाँच पाँच से विभाज्य हो जाएगा। इसी तरह निन्यानवे पचपन भी पाँच से विभाज्य हो जाएगा।
अब छः से विभाज्यता, यदि कोई संख्या दो और तीन से विभाज्य हो तो वह छः से विभाज्य होगी। यानी अगर कोई ऐसी संख्या है जो दो से भी विभाजित हो जाती है और तीन से भी विभाजित हो जाती है तो निश्चित तौर पर वह छः से भी विभाजित हो जाएगी। जैसे छियानवे देखिए, ये दो से विभाजित हो जाएगी क्योंकि इसका आखिरी का अंक दो से विभाजित हो रहा है। और छियानवे में अंकों का जोड़ नौ छः पंद्रह होगा, यानी ये तीन से भी विभाजित हो रही है, तो ये संख्या छः से भी विभाजित हो जाएगी। इसी तरह जो अन्य संख्याएँ हमने यहाँ लिखी हैं, जैसे दो सौ सोलह है, छत्तीस सौ है या पाँच हज़ार छः सौ चालीस है, ये सब भी छः से विभाज्य हो जाएंगी। सात से विभाज्यता, यदि किसी संख्या के इकाई अंक को दोगुना करके शेष अंकों से बनी संख्या में से घटा देने के बाद प्राप्त संख्या सात से विभाज्य हो तो वह संख्या सात से विभाज्य होगी। अब मित्रों इसका मतलब समझते हैं। देखिए, कोई संख्या दी गई है और हमको ये चेक करना है कि ये सात से विभाजित होगी या नहीं होगी, तो उसका इकाई का अंक यानी दाएं ओर से सबसे पहला अंक लेंगे, तो इकाई के अंक को हम दो गुना कर देंगे। दो गुना करने के बाद देखेंगे जो बची हुई शेष अंकों की संख्या है उसमें से दुगना वाला घटा देंगे और जो घटाने पर आए अगर वो सात से विभाजित हो जाए तो वो संख्या सात से विभाज्य होती है। उदाहरण लेते हैं, चौबीस सौ छत्तीस, दो हज़ार चार सौ छत्तीस ये एक संख्या है। अब इसमें इकाई का अंक मित्रों छः है। अब इस छः को हम दो गुना करें तो बारह होता है और शेष अंकों से बनी संख्या छः को हटा दें तो शेष अंक हमारे टू फोर थ्री यानी दो सौ तैंतालीस बनाते हैं। अब दो सौ तैंतालीस से आप बारह को घटा दीजिए तो दो सौ इकतीस आया। अब दो सौ इकतीस को चेक कीजिए कि ये सात से विभाजित है कि नहीं। देखिए सात तिया इक्कीस, यहाँ से बचा दो और एक, यानी फिर सात तिया इक्कीस, तो अब ये सात से डिविजिबल है, यानी दो सौ इकतीस सात से विभाज्य है, तो हमारी संख्या दो हज़ार चार सौ छत्तीस भी सात से विभाज्य होगी। याद रखिए जीरो को प्रत्येक संख्या से विभाजित मानते हैं। देखिए जब ये बात की जाए कि संख्या का आखिरी या अंतर या योग ये उस संख्या से विभाजित होना चाहिए, और तो फिर जीरो अगर आ जाए तो जीरो तो हर एक संख्या से विभाजित हुआ माना जाता है, इसलिए याद रखिए फिर वो जीरो के लिए भी बात सत्य हो जाती है। अब यहाँ पर देखिए जैसे ये डिफरेंस जो घटाया हमने ये सात से विभाज्य आ रहा है। मान लो यहाँ पर घटाने के बाद जीरो आ जाए तो जीरो भी तो सात से विभाज्य हुआ, इसलिए वो संख्या भी जीरो, आ, सात से विभाज्य हो जाएगी। तो अगर जीरो आ जाए तो भी वो सात से विभाजित होगी। तो अब आगे बढ़ते हैं।
आगे है हमारी आठ से विभाज्यता। यदि किसी संख्या के अंतिम तीन अंकों से बनी संख्या आठ से विभाज्य हो तो वह संख्या आठ से विभाज्य होगी। यानी कोई संख्या हम लें और ये देखें कि उसके जो आखिरी के तीन अंक हैं उनसे बनी संख्या क्या आठ से विभाजित हो रही है। अगर हो रही है तो वो पूरी संख्या भी आठ से विभाजित हो जाएगी। अब उदाहरण के तौर पर एक हज़ार लिया हमने पहले। अब इसमें आखिरी के तीन अंक हैं जीरो जीरो जीरो, यानी तीनों जीरो हैं तो जीरो हुआ और जीरो तो हर एक नंबर से डिविजिबल होता है, तो यानी ये पूरी संख्या आठ से भी डिविजिबल होगी, यानी एक हज़ार आठ से विभाज्य हो जाएगा। और इसमें देखिए सात हज़ार आठ सौ अट्ठासी, इसके आखिरी के तीन अंक जो हैं आठ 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 हैं, और अगर इनको हम इनसे बनी संख्या यानी आठ सौ अट्ठासी देखें तो ये आठ से डिविजिबल है, तो ये पूरी संख्या भी आठ से डिविजिबल हो जाएगी, यानी सात हज़ार आठ सौ अट्ठासी आठ से डिविजिबल हो जाएगा। इसी प्रकार ये दोनों संख्याएँ भी आठ से डिविजिबल हो जाएंगी। अब नौ से विभाज्यता, यदि किसी संख्या के अंकों का योगफल नौ से विभाज्य हो तो वह संख्या नौ से विभाज्य होगी, जैसे ये संख्याएं दी गई हैं। यानी कोई संख्या है और हम ये चेक करना चाहते हैं कि ये नौ से कटेगी कि नहीं कटेगी, तो आप क्या करें, उसके अंकों को जोड़ डालें। जोड़ने पर जो नंबर आएगा वो अगर नौ से विभाज्य हो रहा है तो वो संख्या भी नौ से विभाज्य हो जाएगी। जैसे यहाँ पर देखिए अंकों का जोड़ कीजिए, छः दो आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह सात अठारह, यानी यहाँ पर जो जोड़ है वो अठारह आ रहा है और अठारह नौ से बट जाएगा, अठारह नौ से विभाजित हो जाएगा, इसलिए ये पूरी संख्या भी नौ से विभाज्य हो जाएगी। इसी तरह ये है थ्री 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 जीरो यानी तीन हज़ार तीन सौ तीस, ये संख्या नौ से विभाज्य होगी कि नहीं कैसे पता करेंगे, इसके अंकों को जोड़िए, तीन प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन यानी तीन तीन छः, छः तीन नौ और नौ में जीरो जोड़ा तो नौ ही रहा। अब नौ तो नौ से डिविजिबल है, इसलिए ये पूरी संख्या यानी तीन हज़ार तीन सौ तीस नौ से विभाज्य हो जाएगी। अब दस से विभाज्यता, ये बहुत आसान है। जिस संख्या का अंतिम अंक शून्य हो या फिर अंतिम अंक दस से विभाज्य हो, ये भी कह सकते हैं, तो वो संख्या दस से विभाज्य होगी। यानी जिस किसी भी संख्या के आखिरी में जीरो मिल जाए तो समझ लीजिए वो दस से जरूर कट जाएगी। अब अगला है ग्यारह से विभाज्यता। यदि किसी संख्या के सम एवं विषम स्थानों पर स्थित अंकों के योगों का अंतर ग्यारह से विभाज्य हो तो वह संख्या ग्यारह से विभाज्य होगी। यानी कि इसमें क्या है समझते हैं।
कोई संख्या है तो उसके सम स्थानों पर, सम का मतलब क्या होता है, जैसे दूसरे स्थान पर या चौथे स्थान पर या छठे स्थान पर। और मित्रों विषम स्थान क्या होगा, पहला, तीसरा और पांचवा स्थान, ये विषम स्थान होगा। यहाँ पर एक संख्या लेते हैं eight four six seven eight, चौरासी हज़ार छः सौ अठहत्तर है ये। अब इसमें विषम स्थानों का योग क्या होगा, विषम स्थान यानी पहला, तीसरा और पांचवा, तो यानी आठ, छः और आठ, इनको जोड़ा तो बाईस आ गया। और सम स्थानों पर जो योग है तो सम स्थानों पर दूसरा स्थान है, चौथा स्थान है, यानी चार और सात, इनको जोड़ा तो आ गया ग्यारह। तो अब हम ये देखेंगे कि इनका अंतर क्या है। तो पहले जोड़ जो आया था बाईस आया था, बाद में जोड़ ग्यारह आया था। ये हो सकता है कि जो बाद में आपका जोड़ आए ये ज़्यादा आए, ऊपर वाला कम हो, तो हमें अंतर देखना है बस। तो यहाँ पर बाईस से ग्यारह घटा दिया तो ग्यारह बचा। अब ग्यारह तो ग्यारह से विभाज्य है, इसलिए ये हमारी पूरी संख्या भी ग्यारह से विभाज्य होगी। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद बारह से विभाज्यता है। जो संख्या तीन और चार से विभाज्य हो वह बारह से भी विभाज्य होगी। यानी कोई संख्या अगर ऐसी है जो तीन से भी कट जा रही है और चार से भी कट जा रही है तो निश्चित तौर पर वह बारह से भी कट जाएगी। तो जैसे पंद्रह सौ चौबीस है, अब इसको बारह से भाग दे देंगे तो इसमें भाग हो जाएगा, क्योंकि ये तीन से कट रही है। तीन से कटने के लिए तो ये चेक करते हैं, पाँच एक छः दो आठ चार बारह अंकों का जोड़ तीन से विभाजित हो रहा है तो ये संख्या भी विभाजित हो जाएगी। और ये चार से भी विभाजित हो रही क्योंकि इसके आखिरी के दो अंकों से बनी संख्या चौबीस है जो कि चार से विभाज्य है, यानी ये संख्या पंद्रह सौ चौबीस है जो ये तीन से भी विभाजित हो रही है और चार से भी विभाजित हो रही है। तो ये हमारी संख्या तीन और चार से विभाजित हो रही है तो ये बारह से भी विभाजित हो जाएगी। इसी तरह हमारी ये तैंतीस सौ है, ये भी बारह से विभाजित हो जाएगी। अब तेरह से विभाज्यता देखते हैं। तेरह और सत्रह की विभाज्यता बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बड़ी संख्याएँ हैं, यहाँ पर अक्सर कंफ्यूज लोग हो जाते हैं। तो तेरह से विभाज्यता क्या है, यदि संख्या के इकाई अंक को चार से गुणा करके शेष अंकों से बनी संख्या में जोड़ने के बाद प्राप्त संख्या तेरह से विभाज्य हो तो वह संख्या तेरह से विभाज्य होगी। अब मित्रों इसको समझते हैं। देखिए कोई संख्या हमको दी गई है, उसमें इकाई का अंक यानी आखिरी का अंक, उसको चार से आप गुणा करा दें, बाकी जो अंक बचे हैं उनसे जो संख्या बन रही है उसमें जोड़ दें और जो प्राप्त संख्या होगी वो तेरह से बटे, तो समझ लीजिए कि संख्या तेरह से विभाज्य होगी। उदाहरण के लिए 143 हमने लिया। अब इसमें इकाई का अंक यानी तीन है, आखिरी का अंक, तो तीन है, तीन में हमने चार का गुणा कराया, बारह आ गया। और शेष अंकों से बनी संख्या यानी तीन को छोड़ दीजिए तो बाकी दो अंक हमारे पास बचते हैं, एक और चार, इनसे बनी संख्या हमारी है फोर्टीन। अब ये चौदह और ये बारह, अब इनका योग कर लीजिए, योग आया छब्बीस और छब्बीस तेरह से विभाज्य है, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि एक सौ तैंतालीस तेरह से विभाज्य होगी। और अब आखिरी है सत्रह से विभाज्यता। यदि संख्या के इकाई अंक को पाँच से गुणा करके शेष अंकों से बनी संख्या में से घटा देने के बाद प्राप्त संख्या सत्रह से विभाज्य हो तो वह संख्या सत्रह से विभाजित हो जाएगी। तो मित्रों ये समझते हैं क्या है सत्रह से विभाज्यता। इसमें क्या करते हैं, जो इकाई का अंक होता है उसको पाँच से गुणा कराते हैं और शेष अंकों से बनी संख्या में से घटा देते हैं, यानी जो शेष अंकों से संख्या बचेगी उससे घटाएंगे पाँच की गुणा वाली संख्या को। तब क्या होगा, जो आएगा अगर वो सत्रह से विभाज्य हो तो आप समझ लें कि ये संख्या भी सत्रह से बटेगी। उदाहरण से समझते हैं, इससे बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। 425 के विषय में विचार करते हैं। इसमें इकाई का अंक पाँच है तो पाँच से गुणा भी करानी है तो पाँच पंजे पच्चीस हो गया। शेष अंक हमारे बचे फोर और टू, इनसे बनी संख्या बयालीस है, इसको यहाँ लिख दिया। अब घटा दीजिए, बयालीस से पच्चीस घटाया तो सत्रह बचा। ये सत्रह हमारा सत्रह से विभाज्य है क्योंकि सत्रह एकम सत्रह कट जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारी संख्या जो कि 425 है ये भी सत्रह से विभाजित हो जाएगी। तो इस तरह हमने आज के वीडियो में आपको अलग-अलग संख्याओं से विभाज्यता के नियम समझाए हैं और एक मुख्य बात ये भी समझाई है कि जीरो प्रत्येक संख्या से विभाजित हुआ माना जाता है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। और आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट के माध्यम से हमको बताएंगे और अपने सुझाव देंगे। अगर इनमें कोई कमी है तो हम उसमें सुधार करेंगे। तो हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। हमारा चैनल oto maths है। Thank you.